हैलो दोस्तों, Ncert Aim Point में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे Uttarakhand board class 12th के Mathematics के पेपर के बारे में और साथ ही इसके सिलेबस की कंप्लीट हम जानकारी आपको देने वाले हैं, तो आपको वीडियो में बने रहना है। 2022 टू 2023 यानी 2023 में जो आपके Board exam, अ, होने वाला है Mathematics का, तो उसके बारे में हम चर्चा करेंगे कि किस चैप्टर में से कितने मार्क्स का पूछा जाएगा। तो देख लेते हैं। मार्क्स आपके 80 80 नंबर का आपका पेपर होने वाला है और 20 नंबर का आपका Practical होने वाला है। तो कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं मैं। तो सबसे पहली यूनिट है आपकी रिलेशन एंड फंक्शन, संबंध एवं फलन। और संबंध एवं फलन में दो चैप्टर लिए जाते हैं, चैप्टर 1 और चैप्टर 2। चैप्टर 1 आपका रिलेशन और फंक्शन है यानी संबंध और फलन है, और चैप्टर 2 आपका प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन, इनवर्स ट्रिगोमेट्रिक फंक्शन। तो शुरू के पहली बुक के दो चैप्टर से आपका आएगा 8 मार्क्स का, ठीक है, आप सामने देख सकते हो। इसके बाद आती है यूनिट सेकंड अलजेब्रा। अलजेब्रा आपके दो चैप्टर से कनेक्टेड है, चैप्टर थर्ड और चैप्टर 4, मैट्रिक्स और सारणिक। तो ये मैट्रिक्स और सारणिक आएगी आपकी 11 नंबर की। कैलकुलस, जो कैलकुलस है आपकी, यानी आपका 5 चैप्टर, 6 चैप्टर, 7 चैप्टर, 8 चैप्टर और 9 चैप्टर, ये 5 चैप्टर आपके आएंगे 34 नंबर के। तो कैलकुलस 5 से लेकर 9 तक आपकी 34 नंबर की आने वाली है। आगे बात करते हैं यूनिट फोर्थ की, vector and three dimensional geometry, ये आपकी आएगी 14 नंबर की, यानी आपका 10 और 11 चैप्टर है जो, 10वां और 11वां चैप्टर है जो, वो आपका 14 नंबर का पूछा जाएगा। लीनियर प्रोग्रामिंग जिसको बोलते हैं रैखिक प्रोग्राम, ये आपका 12वां चैप्टर है आपके बुक का, सेकंड बुक का, ये आएगा 5 मार्क्स का, यानी एक क्वेश्चन आएगा 5 मार्क्स का। प्रोबेबिलिटी यानी जो प्रायिकता है, 13वां चैप्टर है, ये आएगा आपका 8 मार्क्स का। तो टोटल आपका 80 नंबर का जो थ्योरी का पेपर है वो 80 नंबर का है और Practical आपका 20 नंबर का है। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। आगे हम बात कर लेते हैं कि रिलेशन और फंक्शन यानी संबंध और फलन पहली यूनिट में दो चैप्टर हैं, चैप्टर 1 और chapter 2, relation and function, inverse trigonometric function, संबंध एवं फलन और प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन। तो आपको सभी च-, अ, जो एनसीईआरटी की बुक है उसके प्रत्येक क्वेश्चन और प्रत्येक एग्जाम्पल आपको करना है। सेकंड है अलजेब्रा में मैट्रिक्स है, आपको सभी टॉपिक करने हैं, डिटर्मिनेट, बाकी आप देख सकते हो इसमें टॉपिकों को। कैलकुलस, कॉन्टिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी, अ, जो आपकी अव-, अ, ये सांतत्य और अवकलनीयता, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, अवकलन के अनुप्रयोग, इंटीग्रल समाकलन, सभी चीज़ें हैं जो एनसीईआरटी में दिया गया है। एप्लीकेशन ऑफ द इंटीग्रल, समाकलन के अनुप्रयोग, डिफरेंशियल इक्वेशन, अवकल समीकरण, तो ये सब चीज़ें आप देख सकते हो इसमें। बाकी सब ये एनसीईआरटी से ही लिया गया सिलेबस है, तो एनसीईआरटी आपको कंप्लीट करनी है Mathematics की। Vector and three dimensional geometry, सदिश और थ्री डी ज्यामिति, तो ये दो चैप्टर है आपके, 10 और 11, वेक्टर वाला और थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री वाला। लीनियर प्रोग्रामिंग आपका 12वां चैप्टर है यूनिट 5 है इसमें, रैखिक प्रोग्राम। यूनिट 6 प्रोबेबिलिटी, आपकी टोटल मैथ में यूनिट 6 है और 13 चैप्टर है उसमें। प्रोबेबिलिटी आपकी कितने नंबर की आने वाली है, 8 मार्क्स की आने वाली है, तो प्रोबेबिलिटी भी आपकी टोटल है। अब देख लेते हैं प्रैक्टिकल का। Marking scheme of mathematics internal assessment class twelfth marks 20, यानी 20 नंबर का आपका प्रैक्टिकल होने वाला है, जिसमें आपके 5 नंबर का जो होगा वो activities performed throughout the year, 10 activities होगी जो आपकी टीचर के अकॉर्डिंग वो 5 मार्क्स की होगी। रिकॉर्ड ऑफ एक्टिविटीज का, एक्टिविटीज का जो रिकॉर्ड होगा वो 5 मार्क्स का होगा। Activity perform during year end test, जो, अ, आपके टेस्ट होंगे, जो एंड में टेस्ट होंगे वो 3 मार्क्स के आपको दिया जाएगा। वाइवा बेस्ड ऑन एक्टिविटीज आपकी 2 मार्क्स की होगी, और कॉन्टिन्यूअस असाइनमेंट यानी जो आपका सतत मूल्यांकन होगा वो 5 नंबर का होगा, और टोटल आपके 20 मार्क्स का प्रैक्टिकल होगा। वही सेम है कि आपकी प्रेजेंटेशन कैसी होनी चाहिए स्कूल में, ठीक है, और आपके यूनिट टेस्ट कैसे होने चाहिए, तो ये सभी टीचर के हाथ में है 20 मार्क्स। तो फ्रेंड्स थ्योरी का जो हमारा 80 नंबर का पेपर है और 20 नंबर आपके प्रैक्टिकल के हैं। तो आई होप आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिए, और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.